स्वागत है आप सभी का Exam ki बात यूट्यूब चैनल पर, जहां हम पढ़ रहे थे भारतीय इतिहास के बारे में। कल के वीडियो में हमने जो है दिल्ली सल्तनत Topic कंप्लीट कर लिया था, तो आज हम पढ़ने वाले हैं मुगल काल के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम पढ़ने वाले मुगल काल के बारे में, तो आज का पहला क्वेश्चन है, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? आपके पास है चार ऑप्शन, अकबर, बाबर, हुमायूं या जहांगीर। दोस्तों, इसका सही जवाब है बाबर। बाबर ने जो है 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर जो है मुगल वंश की नींव रखी। बाबर जो था ये फरगना का शासक था। फरगना जो कि मध्य एशिया में था, ये बाबर फरगना का शासक था। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, बाबर और राणा सांगा के मध्य कौन सा युद्ध हुआ? आपके पास है चार ऑप्शन, चौसा का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध, खानवा का युद्ध या फिर पानीपत का युद्ध। दोस्तों, इसका सही जवाब है खानवा का युद्ध। खानवा जो कि आगरा के निकट है, यहाँ पर बाबर और राणा सांगा के मध्य जो है युद्ध हुआ था, जिसमें कि बाबर विजयी रहा और राणा सांगा जो कि मेवाड़ के राजा थे, इन्होंने इससे पूर्व इब्राहिम लोदी को 1518 में बूंदी के पास खातौली के युद्ध में परास्त किया था। ये वही इब्राहिम लोदी है जिसे बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में जो है परास्त किया था। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, बाबर ने 1528 में चंदेरी का युद्ध किसके साथ लड़ा? तो दोस्तों आपके पास है चार ऑप्शन, हेमू, मेदिनी राय, नुसरत शाह या महमूद लोदी। दोस्तों इसका सही जवाब है मेदिनी राय। मेदिनी राय जो कि चंदेरी का राजपूत शासक था, बाबर ने इससे 1528 में चंदेरी का युद्ध लड़ा, जिसमें बाबर विजयी रहा। दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं बाबर के द्वारा लड़े गए युद्ध। जैसा कि आप जानते हैं 1526 में जो है बाबर ने भारत में प्रथम आक्रमण किया था। 1526 में इसका पहला युद्ध था पानीपत का प्रथम युद्ध, जिसमें कि इब्राहिम लोदी को परास्त किया था। इसके बाद 1527 में खानवा का युद्ध मेवाड़ के राणा सांगा से लड़ा, जिसमें ये विजयी रहा। 1528 में चंदेरी के राजपूत शासक मेदिनी राय को परास्त किया और 1529 में जो है घाघरा के युद्ध में अफगानों के खिलाफ लड़ा, जिसका नेतृत्व महमूद लोदी कर रहा था। तो बाबर ने अपने शुरू के चार वर्षों में जो है महत्वपूर्ण चार युद्ध लड़े और सब में विजयी रहा। साथ ही बाबर 1530 में जो है मृत्यु को प्राप्त हुआ और बाबर का जो मकबरा है वो काबुल में बना हुआ है। ये बात आपको याद रखनी है कि बाबर का मकबरा कहाँ बना हुआ है, तो बाबर का मकबरा काबुल में बना हुआ है। तो चलते हैं अब हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, बाबरनामा या तुजुक बाबरी किसके द्वारा लिखी गई? आपके पास है चार ऑप्शन, बाबर, हुमायूं, अस्करी या कामरान।
तो दोस्तों, इसका सही जवाब है बाबरनामा या तुजुक बाबरी, जो है वो बाबर के स्वयं के द्वारा लिखी गई। ये उसकी जीवनी थी जो उसने स्वयं लिखी थी। और साथ ही अगर बात करें इसके दूसरे ऑप्शनों की तो हुमायूं, अस्करी, कामरान और हिंद हिंदाल, ये चार जो है ये बाबर के पुत्र थे, जिसमें कि हुमायूं सबसे बड़ा पुत्र था। साथ ही एक बात और याद रखनी है कि बाबर को लेखकों का राजकुमार कहा जाता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि लेखकों का राजकुमार किसे कहा जाता है तो बाबर को कहा जाता है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, हुमायूं ने चौसा का युद्ध जो है किसके साथ लड़ा? आपके पास है चार ऑप्शन, हेमू, हिंदाल, नुसरत शाह या शेर शाह। दोस्तों, इसका सही जवाब है शेर शाह के साथ। हुमायूं ने जो है चौसा का युद्ध शेर शाह के खिलाफ लड़ा था। शेर शाह जिसका वास्तविक नाम फरीद था। ठीक है दोस्तों, तो हम आगे बढ़ते हैं। हुमायूं के द्वारा शेर शाह से लड़े गए युद्ध। हुमायूं और शेर शाह के मध्य कुल मिलाकर तीन युद्ध लड़े गए थे। पहला युद्ध था 1532 में चुनार का युद्ध, जिसमें कि हुमायूं विजयी रहा और शेरशाह की हार हुई। पंद्रह में दोनों के मध्य पुनः युद्ध हुआ, चौसा का युद्ध, जिसमें शेरशाह सूरी विजयी तो रहा लेकिन हुमायूं बच निकला, तो जिसके कारण उसकी विजय पूर्ण नहीं हो पाई। और तीसरा और अंतिम युद्ध था कन्नौज का युद्ध, जिसमें कि शेरशाह सूरी जो है विजयी रहा और हुमायूं जो यहाँ से भागकर अमरकोट में एक राजपूत शासक के यहाँ उसने शरण ली थी। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, बाबर का मकबरा कहाँ बना हुआ है? आपके पास है चार ऑप्शन, दिल्ली, आगरा, रंगून या काबुल। तो एक बार आप सर्च कीजिएगा और अगर आपको नहीं मिले तो आप एक बार वीडियो पुनः देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में ही इसका आंसर है। तो इसका आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें तथा बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके।